जैसे ही मैं यहाँ पे टैप करता हूँ आप देखेंगे कि ये देखिए व्हाट्सअप ओपन हो गई। फिर से मैं इस तरीके से टैप करता हूँ तो देख सकते हैं यूट्यूब ओपन हो गई। दोस्तों आज की इस नई वीडियो में आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों अब तक आपने आज तक आप सब ने अपने स्मार्टफोन का इस्तेमाल करने के लिए अपने फोन के स्क्रीन पे टच किया करते थे, किसी भी एप्लीकेशन को ओपन करने के लिए अपने फोन की स्क्रीन पे टच करके एप्लीकेशन को ओपन करते थे। लेकिन दोस्तों आज की इस वीडियो में आप सभी को एक ऐसी सीक्रेट सेटिंग के बारे में बताने वाला हूँ जिसकी मदद से आप अपने फोन के बैक में, जो आपका फोन का बैक होता है वहां पे आप दो बार टैप करेंगे इस तरीके से तो आपका व्हाट्सएप एप्लीकेशन ओपन हो जाती है। यहाँ पे आप टैप करेंगे तो आपका यूट्यूब एप्लीकेशन ओपन हो जाती है। यानी कि मेरे बोलने का मतलब है दोस्तों बिना टच के आप अपने फोन के व्हाट्सएप एप्लीकेशन को इस तरीके से ओपन कर सकते हैं, बिना टच के पीछे में टैप करके यूट्यूब एप्लीकेशन को ओपन कर सकते हैं, या आप जिस भी एप्लीकेशन को ओपन करना चाहते हैं अपने पसंद की किसी भी एप्लीकेशन को बिना टच किए बैक में इस तरीके से double tap करके यहां से आप ओपन कर सकते हैं। तो बहुत ही कमाल की और इंटरेस्टिंग वीडियो होने वाली है, तो इस वीडियो को पूरा और ध्यान से देखते रहिएगा। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। आप भी इस तरह की ट्रिक का इस्तेमाल अपने स्मार्टफोन में करना चाहते हैं तो सबसे पहले दोस्तों आप जो वीडियो देख रहे हैं उस वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए।
अगर हैं
चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को करके सब्सक्राइब, साथ ही इस बेल आइकन पर क्लिक करके इस ऑल आइकन को दबा दीजिए। इसी तरह की टिप्स एंड ट्रिक वाली वीडियोस आगे भी देखते रहिए। दोस्तों इस ट्रिक का इस्तेमाल अपने स्मार्टफोन में करने के लिए आप सभी को गूगल प्ले स्टोर से एक सीक्रेट एप्लीकेशन डाउनलोड करनी होगी जिसका नाम है टैप टैप स्क्रीनशॉट।
रहने के लिए।
आप इतना लिखकर सर्च करेंगे तो आपके सामने ये एप्लीकेशन आ जाएगी। वैसे मैंने इस एप्लीकेशन का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी दे दिया है, वहां से भी आप इस एप्लीकेशन को अपने फोन में डायरेक्ट डाउनलोड एंड इंस्टॉल कर सकते हैं। एप्लीकेशन को अपने फोन में डाउनलोड एंड इंस्टॉल कर लेने के बाद आप इस एप्लीकेशन को ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद ये एप्लीकेशन आपके स्मार्टफोन में कुछ इस तरीके से ओपन होगी। तो यहाँ पे आपको एक्सेसिबिलिटी सर्विस is disable, अभी ये सर्विस बंद है तो आपको इसे ऑन करनी होगी, जिसके लिए आप यहाँ पे टैप करेंगे। टैप करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको नीचे आना है, मोड डाउनलोड सर्विस पे आप क्लिक करेंगे और यहाँ पे इस एप्लीकेशन को परमिशन देंगे, टैप टैप स्क्रीनशॉट वाली परमिशन देंगे। यहाँ पे इस तरीके से परमिशन देने के बाद यहाँ पे दोस्तों आप यहाँ पे बैक आएंगे। बैक आने के बाद आप ये जो देख सकते हैं एक्सेसिबिलिटी सर्विस इनेबल हो चुकी है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको नीचे चेंज gesture पे आपको क्लिक करना है। चेंज gesture पे क्लिक करेंगे तो वो यहाँ पे बाय डिफॉल्ट यहाँ पे कुछ दो gesture यहाँ पे इनेबल है, तो आप इसे लॉन्ग प्रेस करके इस तरीके से सिलेक्ट करेंगे और रिमूव कर देंगे। पहले से जो बाय डिफॉल्ट यहाँ पे ऐड है, रिमूव करने के बाद यहाँ पे खाली हो जाएगी। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे ऐड एक्शन पे आपको क्लिक करना है। ऐड एक्शन पे क्लिक करने के बाद यहाँ आप लॉन्च पे क्लिक करेंगे। लॉन्च पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप लॉन्च ऐप पे क्लिक करेंगे तो आपके स्मार्टफोन के जितने भी एप्लीकेशन है वो सारे एप्लीकेशन यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएंगे। आप यहाँ पे जिस भी एप्लीकेशन को आप शॉर्टकट में ओपन करना चाहते हैं आप सेलेक्ट कर लीजिए। जैसे मैं पहला व्हाट्सअप सेलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद और भी एप्लीकेशन आप ऐड करना चाहते हैं तो फिर से यहाँ पे आप ऐड एक्शन पे क्लिक करेंगे, then यहाँ लॉन्च पे क्लिक करेंगे और यहाँ लॉन्च ऐप पे क्लिक करेंगे और फिर से और किसी एप्लीकेशन को सिलेक्ट कर लीजिए जिसे आप ओपन करना चाहते हैं। जैसे मैं यहाँ पे सिलेक्ट कर लेता हूँ यूट्यूब।
तो यहाँ पे मैंने दो एप्लीकेशन को मैंने यहाँ पे ऐड कर, बस इतनी सी सेटिंग आपको अपने स्मार्टफोन में कर लेनी है।
लिए हैं।
अब दोस्तों जैसे ही आप अपने स्मार्टफोन के बैक में इस तरीके से double tap करेंगे तो आपका व्हाट्सअप ओपन हो जाती है, double tap करेंगे तो आपका यूट्यूब ओपन हो जाती है। तो काफी कमाल की ट्रिक है दोस्तों, आपको अपने फोन के डिस्प्ले में कहीं पर भी टच करने की कोई जरूरत नहीं है। बस आप अपने फोन के इस तरीके से डिस्प्ले जो बैक होता है, बैक में आप इस तरीके से टैप करेंगे तो टैप करते ही आपका व्हाट्सअप ओपन हो जाता है, फिर से टैप करते ही यूट्यूब ओपन हो जाता है। आप और भी एप्लीकेशन ऐड करना चाहते हैं तो एप्लीकेशन में जाकर और भी एप्लीकेशन वहां पर ऐड कर सकते हैं, जैसे फेसबुक, मैसेंजर, इंस्टाग्राम, जिसे भी ऐड करेंगे आप यहाँ पे double tap करेंगे वो एप्लीकेशन डायरेक्ट यहाँ पे ओपन हो जाएगी। बिना टच किए आप किसी भी एप्लीकेशन को इस तरीके से अपने स्मार्टफोन में इनेबल कर सकते हैं। होप आप सभी को ये एप्लीकेशन वाली वीडियो पसंद आई होगी। फिर भी अगर आपके मन में किसी तरह का कोई भी सवाल है तो आप वीडियो के नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके आप हमसे पूछ भी सकते हैं। इस वीडियो में बस इतना ही, जल्दी मिलेंगे एक अन्य वीडियो में कुछ नए एप्लीकेशन के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।